हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद, आपके चैनल Bhaiya g tech में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों फाइनली काफ़ी समय वेट करने के बाद मुझे भी मेरे Realme 7 Pro में c.23 का जो अपडेट है आज के डेट में मिल गया है। और मैं कहूँगा दोस्तों जो ये c.23 का जो अपडेट है ना वो अब सबके लिए कॉमन हो गया है। मेरे कहने का मतलब ये है, अगर आपका Realme 7 Pro Realme Y 1 पे रन कर रहा है ना तो आपको भी यही अपडेट यानी c.23 का अपडेट मिले। उसके लिए कंडीशन ये है कि अगर आपका फ़ोन realme Y 1 पे रन कर रहा है तो उसका जो लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए वो 8.41 होना चाहिए, तब जाके ये अपडेट आपको मिल जाएगा। हाँ दोस्तों, मैं बता दूं कि ये जो साइज होगी वो डिफरेंट होगी। अगर आपका फ़ोन Realme 1 पे रन कर रहा है तो लगभग साढ़े तीन जी बी के आसपास होगी। अगर आपको ये मिला होगा तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि कितने जी बी का आपको अपडेट मिला है। और अगर आपका फ़ोन realme UI 2.0 पे रन कर रहा है तो इसके लिए लगभग 800 एम बी के आसपास की साइज होगी। आज इस वीडियो में ना इस अपडेट के फर्स्ट इंप्रेशन की बात करेंगे कि क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है, क्या कुछ बग्स फिक्स किया गया है। हाँ दोस्तों, मैं बता दूं कि एक से दो दिन में इसका एक डिटेल वीडियो आ जाएगा कि क्या कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिले हैं, क्या कुछ बग्स फिक्स किया है या क्या कुछ नया बग्स आपके Realme 7 Pro में दे दिया गया है। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो यार लाइक करना, चैनल पे नए होंगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं आपके Realme 7 Pro में क्या नया अपडेट आया हुआ है, इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं बता दूं कि मेरा जो Realme 7 Pro है ऑलरेडी realme UI 2.0 पे रन कर रहा है, जिसका लेटेस्ट वर्जन c.22 है। और बात करें दोस्तों आज के अपडेट की, तो एक बार मैं आपको सेटिंग में ले चल रहा हूं। देख सकते हैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट में एक नोटिफिकेशन शो हो रहा है कि एक सॉफ्टवेयर अपडेट आया हुआ है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो यहाँ पे अपडेट का इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं जो अब अपडेट आया है उसकी बात करें तो वो है c.23 और यहाँ पे दोस्तों साइज मेंशन किया है, आप देख सकते हैं 881 MB के आसपास की साइज है। ये दोस्तों साइज है जिनका फ़ोन realme UI 2.0 पे रन कर रहा है। अगर आपका realme UI 1 पे रन कर रहा होगा ना तो साढ़े तीन जी बी के आसपास की ये साइज होगी। और दोस्तों अपडेट लॉग की बात करें तो आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे ना आपको सिक्योरिटी पैच का अपडेट मिला है जो कि जून 2021 का है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि आपके फ़ोन में रेगुलर सिक्योरिटी पैच का अपडेट देखने को मिल रहा है। और सिस्टम में आएंगे तो आप देख सकते हैं इंप्रूव सिस्टम स्टेबिलिटी। दोस्तों यहाँ पे फ़ोन में आएंगे तो क्या होता था, कई बार वीआईपी कॉल आते थे तो फ़ोन तो रिंग करता था लेकिन वाइब्रेट नहीं करता था, उसको भी यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई है। और यहाँ पे नीचे दोस्तों चार्जिंग को लेके जो इश्यू थी, ये जो प्रॉब्लम थी ना बहुत सारे लोगों को देखने को मिली थी। जब हम फ्लैश चार्जर लगाते थे ना तो उसका जो लोगो था फ्लैश चार्जर का वो काफ़ी लेट से अपीयर होता था डिस्प्ले पे, उसको भी यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई है। खैर हम अपडेट करने के बाद जब रिव्यू में देखेंगे तो क्या ये प्रॉब्लम फिक्स हुई है कि नहीं है उसको हम आगे डिस्कस। और दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं कैमरे की बात करें तो मैं बताऊं दोस्तों कि इस अपडेट में ना कैमरे के जो भी डार्क मोड को लेकर इशू आ रही थी, हम डार्क इन्वायरमेंट में कोई फोटो लेते थे वहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रेन देखने को मिल रहा था, नॉइज देखने को मिल रही थी, उसको यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई है। आप देख सकते हैं Fix the image noise that could appear when you turn on tripod mode to take photo in night mode. और वहीं पे नीचे आप देख सकते हैं fix the issue where the fill light may not work when take photo with the front camera in dark environment. तो मैं कहूँगा दोस्तों आपके फ़ोन में जो भी डार्क मोड को लेके इशू आ रही थी, उसमें नॉइज़ आ रहे थे, उसको फिक्स करने की बात की गई है। अगर आप कहेंगे तो इसके कैमरे के ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा कि क्या कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिला है इस अपडेट के बाद। खैर मैं एक बार डाउनलोड करके भी दिखा दे रहा हूँ कि इस प्रोसेस में कितना टाइम लगा है। स्पीड की बात करें तो ऑलरेडी मैं 200 हंड्रेड एम बी पी एस का जो है वाईफाई लगवा रखा है, तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल स्पीड आ जा आ रही है वो नाइन टेन एम बी की स्पीड आ रही है, तो स्पीड तो काफ़ी अच्छी आ रही है। खैर देखते हैं कितना टाइम लगता है इसको डाउनलोड और इंस्टॉल होने में, ठीक है ना। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो अपडेट था वो 100% डाउनलोड हो चुका है। और बात करें दोस्तों हमारी जो बैटरी है वो 23% है, तो देखते हैं इस अपडेट में कितना परसेंट बैटरी ड्रेन हो रहा है। तो इसको मैं अप, अपडेट कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो अपडेट आया था ऑलरेडी मैं इसको इंस्टॉल करके अपडेट कर चुका हूं और ये 11:59 हो रहा है, यानी टोटल 10 मिनट्स लगे हैं इस पूरी प्रोसेस में। और बात करें दोस्तों बैटरी ड्रेन की, तो आप देख सकते हैं 20% बैटरी हो गया, यानी 3% की बैटरी ड्रेन हुई है पूरी प्रोसेस में। आप बता सकते हैं दोस्तों कि कितना टाइम लगा आपके Realme 7 Pro में ये प्रोसेस होने में, ठीक है। अब बात करें दोस्तों अपडेट की, तो एक बार मैं आपको दिखा रहा हूँ। और मैं बता दूँ दोस्तों अभी करंट में ये सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है ना, तो थोड़ा सा इसको स्टेबल होने में टाइम लगता है, तो अभी जो भी फीचर होंगे वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेंगे, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है ना। अगर मैं बात करूँ दोस्तों अबाउट फ़ोन में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जून का सिक्योरिटी पैच हो गया, फिफ्थ जून का सिक्योरिटी पैच एंड्रॉयड 11। और यहाँ पे बात करें दोस्तों रैम में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वर्चुअल रैम अभी फ़िलहाल Realme 7 Pro में नहीं दिया गया है। और वहीं पे अगर आपको बात करें दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में, तो उसको भी मैं एक बार दिखा दे रहा हूँ कि क्या AOD कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिला है, तो यहाँ पे दिखाऊं तो दोस्तों यहाँ पे किसी तरह का AOD कस्टमाइजेशन का ऑप्शन नहीं मिला है, केवल ये लोगों उल्लू बना रहे थे कि AOD कस्टमाइजेशन आने वाला है, तो इसमें नहीं दिया गया है, ठीक है। और बात करें दोस्तों कैमरे में, क्योंकि अपडेट से पहले काफ़ी ज़्यादा लैग हो रहा था कैमरा जो था, या कैमरे के मोड में शिफ्ट होने में। मैं एक बार कैमरा ओपन करके भी दिखा रहा हूँ और मोड चेंज कर रहा हूँ, तो दोस्तों अभी भी थोड़ा सा डिले है, एक सेकेंड लग रहा है, आप देख सकते हैं थोड़ा सा टाइम तो लग रहा है, मगर पहले की तुलना में थोड़ा सा हमें लग रहा है कि ये कम टाइम ले रहा है, आप देख सकते हैं पहले से थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। और एक बार मैं आपको चार्जिंग एनिमेशन का भी दिखा दे रहा हूँ कि जो चार्जिंग एनिमेशन का लोगो है वो कैसा है। खैर इसकी एक डिटेल रिव्यू आपको 2 से 3 दिनों के अंदर मिल जाएगी, इसको 2-3 दिन तक यूज़ करूंगा, उसके बाद बताऊंगा कि क्या कुछ इंप्रूवमेंट मिला है, बैटरी बैकअप कैसा है, अंतुतु स्कोर कैसा है, ये सब कुछ बताऊंगा दोस्तों। पहले एक बार आपको दिखा दूं जो चार्जिंग एनिमेशन की बात किया है क्या वो फिक्स हुआ है कि मैं इसके फ्लैश चार्जर से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हूँ और एक बार मैं आपको ऑन करके दिखा दे रहा हूँ। यार यहाँ पे सेटअप है नहीं इसलिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, ठीक है ना। जैसे ऑन करके मैं आपको दिखाऊँगा, ठीक है, ऑन कर दिया हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे तो मुझे काफ़ी इंप्रूवमेंट लगा है, फट से आपके सामने आ गया है जो चार्जिंग का लोगो है, देख सकते हैं विद इन वन सेकेंड के अंदर ही ये चार्जिंग का एनिमेशन आ गया है। तो मैं कहूँगा दोस्तों ये जो प्रॉब्लम थी ना उसको तो फिक्स कर दिया गया है, बाकी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए। धन्यवाद।